आज के gaming news के एपिसोड में आपको Mumbai Gullies, IGDC, Indus, GTA 5, Max Payne, Far Cry, Silent Hill Mobile and और भी बहुत सारी गेमिंग से रिलेटेड इंटरेस्टिंग न्यूज जानने को मिलेगी। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखना वरना बहुत कुछ आप मिस कर जाओगे। एंड जिसका हमें काफी टाइम से इंतजार था, Kurukshetra Ascension का नया सीजन फाइनली आ चुका है। क्योंकि मैंने लास्ट सीजन तो खेल लिया था, इस नए सीजन का नाम है मार्च ऑफ मगध। एंड हाँ भाई, नाम से ही पता लग रहा है कि मगध एम्पायर पे बेस्ड है, जिसके innovation in war, commerce and culture का इन्फ्लुएंस आज भी हमारे प्यारे भारत में देखा जाता है। फाइनली नए कार्ड्स भी आ गए हैं, जैसे कि जरासंध, जो भाई खुद को रिवाइव कर सकता है मरने पे, जो कि बहुत ही मस्त फीचर लगा। ये बेस्ड है on the Jarasandh from Mahabharat, जो कि दो टुकड़े होने के बाद भी अपने को जोड़ सकता था। Then chariots यानी कि रथ की एक नई फैक्शन ऐड करी गई है और आप इनके कार्ड्स का डिजाइन देखो, वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगते हैं, जो कि मगध की थीम से रेजोनेट करते हैं। एंड वैसे भी मगध के चैरियट्स काफी ज्यादा फेमस भी थे। फिर पहली बार एक कम्युनिटी कार्ड भी आया है, मतलब एक ऐसा कार्ड है जिसे कुरुक्षेत्र की कम्युनिटी ने ही बनाया है। बेसिकली लोगों ने अपने डिजाइन एंड कंसेप्ट शेयर करे, जिसमें इस कार्ड को सबसे ज्यादा वोटिंग मिली, जो है शिखंडी। एंड इसकी यूनिक क्वालिटी ये है कि ये रैंडमली मिली या फिर रेंज यूनिट बनके डिप्लॉय हो सकता है। फिर कुछ और अपडेट्स हैं, लाइक ट्यूटोरियल को इंप्रूव किया गया है, जिससे पहले के कंपैरिजन में गेम खेलना बहुत आसान हो गया है। Then game में ऑप्टिमाइजेशन भी किए गए हैं, जिससे लोडिंग टाइम्स कम हो गए हैं एंड गेम भी लाइट हो गया है। बेस्ट बात मुझे लगी कि अब नए प्लेयर्स के लिए गेम शुरू करना काफी आसान हो गया है एंड इसीलिए आप भी खेलना स्टार्ट करो Kurukshetra Ascension. Game Play Store, iOS App Store and Steam पे अवेलेबल है, जिसके डायरेक्ट डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में एंड पिन कमेंट में मिल जाएंगे। जैसा मैंने बताया था कि मैं IGDC 2023 अटेंड करने वाला हूं, तो जी हाँ, मैं वो अटेंड करके आ चुका हूं वापस दिल्ली। एंड इस बार का एक्सपीरियंस काफी अलग था। सबसे बड़ा डिफरेंस जो मुझे देखने को मिला वो ये था कि मोबाइल से ज्यादा पीसी एंड कंसोल गेम्स पे फोकस था, because बहुत से इंडी डेव्स ने अपने गेम शोकेस किए जो कि souls like, RPG, survival, simulation and ऐसे डिफरेंट जॉनरास के थे। उनमें से बहुत से गेम्स ट्राई करने का मौका भी मिला जिन पे वीडियोस आएंगी ऑन GamesGossipIndia, तो उसे जरूर सब्सक्राइब करके रख लो। ऑल्सो वहां मुंबई गलीज, इंडस, फौजी डोमिनेशन सब ट्राई किया, जिसपे भी वीडियोस आने वाली हैं। एंड ये मेरे lazy assassin चैनल पर भी एक IGDC experience की वीडियो देखने को मिलेगी आपको। सो अभी बेल आइकन प्रेस करके रख लो। साथ ही आप में से काफी लोग मेरे को वहां पर मिले भी, तो आपसे भी मिलकर काफी ज्यादा अच्छा लगा। साइलेंट हिल असेंशन अब लॉन्च हो चुका है मोबाइल पे। मैंने देखा कि मेरे फोन में वो एक्चुअली डाउनलोड हो गया था because मैंने प्री रजिस्टर कर रखा था, आपका भी शायद हो गया होगा। सो, वैसे तो ये एक फ्री गेम है, बट इसमें एक फाउंडर्स पैक आता है जो कि पेड है और इसको लेकर ना लोग खुश नहीं है। ये गेम एक इंटरैक्टिव मूवी की तरह है एंड वोटिंग से डिसाइड होता है कि आगे क्या होगा, बट जिस बंदे ने फाउंडर्स पैक खरीद रखा है उसके वोट की ज्यादा वैल्यू है, तो ये एक pay-to-win गेम बन जाता है। मेरे ओपिनियन में तो ऐसे नरेटिव गेम्स को फ्री रखने की जगह पेड ही रखना चाहिए, बट माइक्रो ट्रांजेक्शन से दूर ही रखना चाहिए इनको। बात करते हैं कुछ गेम्स की जिन्हें आप क्लेम कर सकते हो, तो इस वीक एपिक गेम स्टोर पे मिल रहा है turnip boy commits tax evasion, जो कि एक पजल गेम है, और नेक्स्ट वीक मिलेगा golden light. Then PS plus games for November भी रिवील कर दिए गए हैं, जो कि Aliens Fire Team Elite, Mafia 2 definitive edition और ड्रैगन बॉल द ब्रेकर्स। और एक्सबॉक्स के जो गेम पास पे गेम्स आ रहे हैं उन्हें भी आप स्क्रीन पे देख ही सकते हो। ड्रीमहैक 2023 में जब मैं एचजीओ भाई और ड्रीम बॉय से मिला तो उन्होंने मुझे रिकमेंड किया था कि मंथ के पहले gaming news के एपिसोड में उस महीने में आने वाली गेम्स के बारे में बताया करूं। सो मुझे आइडिया काफी अच्छा लगा एंड इस महीने के अपकमिंग गेम्स की बात करें सो वो है COD Modern Warfare 3, Assassin's Creed Nexus VR, Like a Dragon Gaiden the Man Who Erased His Name, RoboCop Rogue City और सुपर मारियो आरपीजी।
बाकी गेम स्पॉट ने पूरी लिस्ट प्रोवाइड करा रखी है उन गेम्स की जो कि पीसी एंड कंसोल्स पे आ रहे हैं। नेक्स्ट टाइम से मैं थोड़ा सा विजुअली इन्हें बनवा दिया करूंगा अच्छे से। बाकी हम मोबाइल पे वॉरक्राफ्ट रंबल और फुटबॉल मैनेजर 2024 आ गए हैं और आने वाले गेम्स की लिस्ट स्क्रीन पे आपको दिखी जाएगी। सो अब बताओ कि क्या मुझे सेक्शन कंटिन्यू रखना चाहिए या फिर नहीं, एंड कैसे मैं इसे इंप्रूव कर सकता हूँ। फिर एक अनाउंसमेंट मिली है सुपर गेमिंग की तरफ से कि उनका upcoming game Indus Battle Royale अब फोर्टनाइट में भी आ गया है। अब आप कहोगे कि भाई इसका क्या मतलब हुआ, तो देखो अनरियल इंजन में एक UEFN है, यानी कि अनरियल एडिटर फॉर फोर्टनाइट। इससे आप कस्टम मैप्स बना सकते हो एंड गेम मोड्स भी बना सकते हो जो कि फोर्टनाइट के अंदर खेले जा सकते हैं। मतलब कि मैप एंड मोड्स कस्टम रहेंगे, बट जो गेम प्ले मैकेनिक्स है वो फोर्टनाइट वाले होंगे। जैसे कुछ टाइम पहले लोगों ने सैन एंड्रियास एंड इवन दूसरे गेम्स के मैप्स को भी इसमें डाल दिया था। सो सुपर गेमिंग ने भी इंडस के मैप एंड मोड को फोर्टनाइट में अवेलेबल करा दिया है और ऐसा करने में दो वुमेन की टीम को सिर्फ 27 डेज लगे, जो दिखाता है कि UEFN कितना अच्छा प्लेटफॉर्म है फॉर यूजर जनरेटेड गेम्स। अब ऐसा करने का रीजन ये था कि पीसी एंड मैक प्लेयर्स भी इंडस को ट्राई कर पाएंगे थ्रू फोर्टनाइट, एंड क्योंकि गेम बाहर बहुत ज्यादा पॉपुलर है सो उन्हें वेस्टर्न ऑडियंस से फीडबैक भी मिलेगा। बाकी हाँ, मैंने IGDC में इंडस को ट्राई किया है एंड उसके ऊपर भी एक वीडियो बहुत जल्द आने वाली है। फिर बात करते हैं Mumbai Gullies की, तो गेमियन स्टूडियोज के सीईओ निखिल मालंकर ने ट्विटर पर रिवील किया कि गेम का फर्स्ट वर्जन जैन से लेकर मार्च 2024 के बीच में आ जाएगा। एग्जैक्ट लॉन्च डेट इसके आसपास ही अनाउंस करी जाएगी। बाकी मैंने Mumbai Gullies खेल के देखा एंड उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो में बात करूंगा। बाकी उन्होंने एक इंटरव्यू में यह भी बताया था कि इसके सेवन डिफरेंट वर्जन होने वाले हैं एंड वो इंटरव्यू भी गेम्स गॉसिप इंडिया पे बहुत जल्द आने वाला है। इंडियन मार्केट क्राफ्टन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ऐसे में क्राफ्टन इंडिया के सीईओ शॉन ह्यूनिल ने IGN India के साथ एक इंटरव्यू में बताया कि नियर फ्यूचर में दो से तीन गेम्स इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। वो
Uh, is Krafton cooking something new for the Indian market for now?
Of course, of course, we have a couple of maybe two, three uh, games which we are considering to launch for the market.
वो अभी अनाउंस नहीं कर रहे, बट नियर फ्यूचर में कुछ एक्साइटिंग अपडेट हमें मिल सकते हैं। बाकी उन्होंने ये भी शेयर किया कि नीरज चोपड़ा भी एज अ गेम करेक्टर आने वाले हैं BGMI में। बाकी पबजी पीसी का ई स्पोर्ट्स कुछ खास बड़ा नहीं है इंडिया में, सो इसको लेकर उन्होंने कहा कि वो इवेल्युएट कर रहे हैं इसको लेकर कि क्या हो सकता है। बाकी यहाँ उन्होंने एक इंडियन टीम को ग्लोबल इवेंट में भेजा था अभी कुछ टाइम पहले। अच्छा, अगर आप भी विंडोज 7 या फिर 8 यूज कर रहे हो ना, तो रॉकस्टार गेम्स ने कहा है कि वो GTA 5 का सपोर्ट खत्म कर रहे हैं एंड सिर्फ GTA 5 ही नहीं बल्कि उसके और भी सारे गेम्स का सपोर्ट खत्म हो जाएगा on Windows 7 and 8 from thirty January 2024। ऐसा इसलिए क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट खुद इन सिस्टम्स का सपोर्ट एंड करने वाला है। सो इस सब का मतलब ये है कि प्रोबेबली उस पर ये गेम्स नहीं चल पाएंगे एंड ऑनलाइन सर्विसेज में भी प्रॉब्लम आएंगी। सो बेटर यही है कि तब तक आप एटलीस्ट विंडोज 10 तक तो अपग्रेड कर ही लो। आपको पता ही होगा कि Max Payne 1 एंड 2 के रीमेक्स डेवलपमेंट में हैं, जो कि रॉकस्टार और रेमेडी ने मिलकर ऑलमोस्ट डेढ़ साल पहले अनाउंस किया था। तो रेमेडी ने अपडेट शेयर किया है कि वो प्रोडक्शन रेडीनेस स्टेज में है, मतलब कि उन्हें पता लग गया है कि गेम में क्या स्टाइल होगा एंड क्या स्कोप होगा, और इसलिए अब वो फुल प्रोडक्शन में है जहां एक अच्छी टीम उन पर वर्क कर रही है। ये गेम्स आएंगे for PC, PS5 and Xbox Series XS। इनको डेवलप कर रहा है रेमेडी, जो कि ओरिजिनल गेम्स का भी डेवलपर है, बट हाँ इनको पब्लिश करेगा रॉकस्टार और इवन वही इनको फाइनेंस भी कर रहा है। ओरिजिनल मैक्स पेन्स भी ऐसे ही बने थे, बस Max Payne 3 ही एक्सेप्शन था जिसे रॉकस्टार ने बनाया था। बाकी कंट्रोल 2 अभी प्रूफ ऑफ कंसेप्ट स्टेज में है, मतलब कि जो आइडिया है उसको टेस्ट किया जा रहा है कि वो कैसा चलेगा। इसके अलावा उनका चौथा गेम कोड नेम वैनगार्ड, जिसे टेंसेंट पब्लिश करेगा, वो भी प्रूफ ऑफ कंसेप्ट स्टेज में रहेगा till the end of this year.
फिर यूबीसॉफ्ट ने अनाउंस किया कि वो बहुत से गेम्स की ऑनलाइन सर्विस डिकमीशन करने वाले हैं, जिसमें आते हैं Assassin's Creed 2, Brotherhood, Ghost Recon, Splinter Cell and पूरी लिस्ट आप देख ही सकते हो स्क्रीन पे। अब इसका मतलब ये है कि प्लेयर्स मल्टीप्लेयर नहीं खेल पाएंगे, ऑनलाइन फीचर्स का यूज नहीं कर पाएंगे एंड यूबीसॉफ्ट कनेक्ट के रिवॉर्ड्स भी नहीं मिलेंगे। और इसका रीजन उन्होंने ये बताया कि इनके पीछे की टेक्नोलॉजी आउटडेटेड हो गई है। बाकी फार क्राई 6 का भी लास्ट पैच अपडेट आया है एंड यूबीसॉफ्ट ने कहा है कि अब वो गेम्स का सपोर्ट एंड कर रहे हैं एंड साथ ही थैंक्स भी कहा है फैंस को। इसके बाद गेम में कोई अपडेट नहीं आएगा एंड वैसे भी अब लोग फार क्राई 7 का वेट कर रहे हैं। लीक्स के अकॉर्डिंग वो एक फिक्शनल आइलैंड पे होने वाला है कॉल्ड किमसन एंड ये येलो सी में है नियर कोरिया और ये एक नॉन लीनियर स्टोरी हो सकती है। फिर चलते हैं फाइव वन न्यूज की तरफ, तो लाइज ऑफ पी के डेवलपर ने कंफर्म कर दिया कि इसका सीक्वल भी आएगा बिकॉज गेम काफी अच्छा रिसीव हुआ है। इसके अलावा इसका फर्स्ट पैच आएगा दिस मंथ, साथ ही डीएलसी भी प्लान्ड है for this game. Then IO Interactive ने अपकमिंग जेम्स बॉन्ड गेम को लेकर अपडेट शेयर किया कि वो डेनियल क्रेग के जेम्स बॉन्ड जैसा होने वाला है। उसमें गैजेट्स इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेंगे, फ्री गेम प्ले की जगह थोड़ा स्क्रिप्टेड गेम प्ले होगा एंड साथ ही आप हिटमैन की तरफ बहुत ज्यादा मर्डर्स नहीं कर पाओगे। बाकी गेम को आने में अभी काफी टाइम है बिकॉज वो उसे सिर्फ पैसे के लिए नहीं बना रहे बल्कि इस आईपी को रीइन्वेंट करने के लिए कर रहे हैं। सिटी स्काईलाइंस 2 के डेव्स ने एक हॉटफिक्स रिलीज किया to fix bugs and improve performance. So let's see कि अब ये कैसा रहता है। बाकी आप बताओ कि if I stream City Skylines 2 on my other channel तो आप उसे देखना पसंद करोगे या फिर नहीं। फिर कैपकॉम एक बड़ा गेम लॉन्च करने वाला है मार्च 2024 एंड उसने अभी तक वो अनाउंस भी नहीं किया। मतलब वो रेजिडेंट ईवल का गेम है या डेविल मे क्राई सीरीज का गेम है, बिल्कुल भी नहीं पता। बट कंपनी ने प्रेजेंटेशन में ये जरूर रिवील कर दिया कि एक बड़ा टाइटल आने वाला है। देन स्टारफील्ड का नया अपडेट भी आप ट्राई कर पाओगे थ्रू द स्टीम बीटा जो कि नेक्स्ट वीक अवेलेबल होगा, जिसमें एनवीडिया डीएलएसएस का सपोर्ट, एचडीआर कंट्रोल्स एंड बाकी इंप्रूवमेंट्स होंगी। सो गाइस बस यही था आज के gaming news के एपिसोड में। अगर आपको आईजीआई का राइज एंड फॉल जानना है तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो एंड मैंने हेतेश के भाई के साथ भी इंटरव्यू किया था रिसेंटली, उसके लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।